नमस्कार दोस्तों, आज आपके लिए फिर से एक नई वीडियोज़ लेकर हाजिर हुआ हूँ। और ये चारपाई में देख पा रहे हैं, इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ ये स्टार्टिंग कैसे करते हैं, वो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। और ताना के बारे में, माई के बारे में पर्टिकुलर्स मैंने वीडियो बना दी है, वो दोस्तों आप हमारे चैनल पर जाइए और विजिट कीजिए, आपको देखने को मिल जाएगा। और वैसे मैंने प्लेलिस्ट भी बना दी है तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों, आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो रेड कलर के सब्सक्राइब पे क्लिक कीजिए और बेल का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलते हैं दोस्तों सीधे चारपाई पे। देखिए डिजाइंस कैसे बनानी है वो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। देखो यहाँ पे मैंने अलग कलर की रस्सी बांध दी है, तो आप भी बांध लीजिए। इधर आपको कुछ नहीं करना है, जो करना है वो इधर करना है। देखिए तो यहाँ पे तीन दबाई और तीन रस्सी है, सॉरी तीन उठाई और तीन दबा दी। ये तीन तीन का जोड़ा से चलेगी हमारी। फिर तीन उठाई, फिर मैंने तीन दबा दी, फिर तीन उठाई, फिर तीन दबाई, फिर यहाँ पे एक रस्सी है उठा लिए। ये चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको तीन दो पाँच रस्सी दबाकर फिर एक रस्सी उठा लेनी। फिर यहाँ पे तीन दबाई, तीन उठाई। इसमें आपको एक अलग डिजाइन बनाकर मैं दिखाऊंगा, तो वो सभी चीज़ आप देखेंगे। फिर यहाँ पे तीन दबा के दो रस्सी बजाती है तो दो रस्सी हम उठा लेंगे। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे एक आटा लगा देना। आटा एक बार हमने ले लिया, एक बार और लेंगे। और उसके बाद में देखो यहाँ पे एक किल्ली हमारी, ये सीधे डाल दें, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, आप ऐसे भी डाल सकते हैं। या मैंने एक तरीका और बता रखा है और भी वीडियो में, वो आप देख सकते हैं, तो वहाँ से भी आप डाल सकते हैं। और इधर भी आप सीधी, ये आपको कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि इधर हमारी किल्ली ऑलरेडी है डली। और ये देखेंगे आप सिंगल घुंडी में देखेंगे दोस्तों, ये चीज़ का आपको विशेषकर ध्यान देना पड़ेगा। तो ये हमारी हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप सबसे पहले आप रस्सी डालेंगे। तो मैं वैसे एक बात बता दूँ तो क्योंकि हर रस्सी में यहाँ सीक्वेंस चेंज होता रहता है, तो वो चीज़ का विशेषकर आपको ध्यान देना पड़ेगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ दो रस्सी उठा लेनी है, फिर आपको तीन दबाई तीन उठाइए, तीन दबाई तीन उठाई। इसमें फूल ही बनेंगे और ये दोनों तरफ आप लहर भी बनती है देखेंगे, दोनों चीज़ आपको दिखेगी आज। फिर यहाँ पे तीन उठा लीजिए, तीन दबाकर, फिर यहाँ पे तीन दबाकर आपको तीन रस्सी उठा लेनी। इस चारपाई में, इस रस्सी में क्या करना है दोस्तों, आपको पूरी में ही तीन दबानी और तीन रस्सी उठा लेनी है। और ये एक चारपाई में जितना आपकी चारपाई में ताना आता है उतना आप ताना तान लीजिए दोस्तों। उसके बाद में आप बनाई स्टार्ट कीजिए। और हर बनाई का क्या होता है कि सीक्वेंस अलग अलग होता है हर डिजाइन का। वो ताना की कोई दिक्कत नहीं है, जितना आता है उतना आप तान तान लीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है दोस्तों। तो देखिए ये इस प्रकार से थोड़े डिजाइंस बनाने में उसका सीक्वेंस फिर ध्यान देना पड़ता है, ये बात है।
तो उसी हिसाब से सीक्वेंस में हो सकता है कि एक दो रस्सी आपकी ज़्यादा हो जाए या कम हो सकती है, तो इसलिए आपको उसका थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो आप कैलकुलेशन कर लेंगे तो आपको सही रहेगा दोस्तों। जब डिज़ाइन बनाएंगे तो फिर उसी हिसाब से आप डिज़ाइन बनाएं जितने आपके ताना में रस्सी हैं। वैसे आप कोई भी डिजाइन बना सकते हैं, उस रस्सियों से थोड़ा बहुत आपको फ़र्क पड़ेगा कि आपको कहीं ज़्यादा रहेगी या कम रहेगी दोस्तों, सीक्वेंस एक्यूरेट नहीं आएगा, ये हो सकता है दोस्तों। इस प्रकार से आप फिर आगे भी यहाँ पे एक उठाई, फिर यहाँ पे तीन दबाई, तीन उठाई। देखो इसमें लहर भी बनेगी और फूल की डिजाइंस भी आगे बनेगी दोस्तों, ये चीज़ आपको बनेगी। फिर यहाँ पे आपको पांच रस्सी उठा लेंगे, फिर यहाँ पे एक दबाकर यहाँ पांच रस्सी हम उठा लेंगे। फिर इसके आगे आप तीन दबाते और तीन उठाते रहिए। और जब भी आपको रस्सी लेनी है दोस्तों, ये जोड़ा सी रस्सी लेनी, ये विशेष कर ध्यान रखना है। ये गुंडियों का पलंग इसको बोलते हैं और मैं सिंगल गुंडी में बता रहा हूँ ताकि आप आसानी से सीख सकें। और वैसे मैं आपको बता देता हूँ, मैं डबल गुंडी में बताया है मैंने और सिंगल में बताया, दोनों में मैंने बता रहा हूँ आपको। तो आप जो भी आपको अच्छी लगे, सिंगल गुंडी अच्छी लगती है तो सिंगल सीख लीजिए, यदि डबल में आपको समझ में आता है तो डबल भी आप सीख सकते हैं दोस्तों, दोनों आप सीख सकते हैं। देखो यहाँ पे थोड़ा पीछे रह रहे हैं तो यहाँ पे आटा आप लगा सकते हैं। इस प्रकार से दो बार आपको लेना है। उसके साथ साथ एक चीज़ का और भी ध्यान रखना है कि जब भी आप रस्सी लें, ये ये हमेशा बाहर से इस प्रकार से बाहर से रस्सी आएगी दोस्तों, तो ये चीज़ का विशेषकर आपको ध्यान रखना है। इस प्रकार से पूरा स्क्रॉल कर दीजिए ताकि हमारी सभी रस्सियाँ ये बराबर हो जाएं दोस्तों। तो वो चीज़ आपको ध्यान देनी है। तो ये सभी कर देते हैं। फिर आगे इसी प्रकार से आप तीन उठाते और तीन दबाते रहिए, यही सीक्वेंस हमारा चलता रहे। इस साइड में आपको कोई भी चेंज नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पे आप तीन दबाई तीन उठा देते हैं, फिर यहाँ पे एक दबा देते हैं और फिर ये पांच रस्सी उठा देते हैं दोस्तों। फिर एक दबा कर ये पांच रस्सी उठा देंगे, फिर यहाँ तीन दबाई और तीन रस्सी ये उठा देंगे दोस्तों और ये गुंडी डाल देंगे। ये चीज़ का आपको ध्यान रखना। और भी यदि आप हमारे चैनल पे जाएंगे, थोड़ा विजिट करेंगे तो आप नाम की चारपाई सीख सकते हैं। हिंदी इंग्लिश में दोनों में मैंने नाम लिखकर बताया है, तो वो आप देख सकते हैं। वो थोड़ा सा दोस्तों हमारे चैनल पे आपको विजिट करना होगा तभी आप सीख पाएंगे। और एक बात और बता देता हूँ मैं आपको, हमारे चैनल पे जाएंगे तो माई के बारे में मैंने और ताना के बारे में पर्टिकुलर प्लेलिस्ट बनाई है, तो वो आप देख सकते हैं। उसमें किस प्रकार से आपको ताना तानना है, माई गूंथना है, वो सभी बताया दोस्तों, तो वो भी आप देख सकते हैं किस प्रकार से आपको ताना तानना है या माई बनाना है। तो ये सभी आपके ऊपर है। इस प्रकार से डिजाइन्स आप बनाते रहेंगे और ये आपका सीक्वेंस चलता रहेगा हमारा। देखिए धीरे बीच में सीक्वेंस भी आपको चेंज होता हुआ नजर आएगा, वो भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे तीन दबाकर तीन रस्सी उठा देते हैं, फिर तीन दबाई तीन रस्सी उठा देते हैं।
इसी प्रकार से हमारा ये सीक्वेंस चलेगा और ये गुंडी हम डाल देते हैं। अब मैं आपको बता रहा था नाम की चारपाई में हिंदी इंग्लिश में दोनों में आप देखेंगे दो दो डिजाइन से मैंने नाम लिखे हैं, तो दोनों डिजाइन में जो भी आपको नाम अच्छा लगेगा वो आप लिख सकते हैं। पर्टिकुलर्स आप बता देता हूँ मैं एक बात और आपको, वीडियो के नीचे एक अंडरलाइन चलती है, उसमें मेरा हिंदी इंग्लिश में दोनों में एड्रेस है, तो वहाँ से भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो ये सभी आपके ऊपर है क्या करना है आपको। आगे दोस्तों इसी प्रकार से आप तीन उठाइए और तीन दबाते रहेंगे और सीक्वेंस हमारा चलता भी रहेगा दोस्तों। यहाँ से हम पांच रस्सी दबाकर एक रस्सी ये उठा देंगे, फिर ये पांच दबाकर एक रस्सी ये उठा देंगे दोस्तों, सॉरी तीन उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन दबाकर आपको ये तीन रस्सी उठा देनी है। जो रस्सी दबती है उसको दबा दीजिए और जो रस्सी उठती है उसको उठा लीजिए दोस्तों, उसमें कोई भी आपको इंटरफेयर नहीं करना है। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और भी यदि आप हमारे चैनल पे जाएंगे तो पूरी चारपाई में आप डिजाइन देख सकते हैं और सबसे आसान डिजाइन है वो लहर की डिजाइन है दोस्तों। ये मैं आपको क्लियर बता देता हूँ कि लहर में आप कोई भी लहर डाल सकते हैं, बहुत सी प्रकार की मैंने लहर डाली है, तीन की लहर, चार की लहर, पाँच की, छः की, सात की, ये सब लहर डाल के बताइए। देखो ये आप इधर भी लहर बन रही, इधर भी लहर बन रही, बीच में कुछ डिजाइन हमारी बनेगी, वो आपको आगे पता चलेगा दोस्तों, अभी आपको नहीं पता चलेगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखेंगे। अभी तो आपको लहर ही दिखेगा, यहाँ पे इस प्रकार की भी लहर आप बना सकते हैं। वैसे मैंने पर्टिकुलर लहर आपको बताई है दोस्तों, तो वो आप देख सकते हैं। तो ये आपको थोड़ा सा विजिट करेंगे तभी आप समझ पाएंगे। फिर इसी प्रकार से तीन उठाई, तीन दबाई, फिर तीन उठाई, तीन दबाई, फिर यहाँ पे एक रस्सी उठा दिए और ये पांच दबाकर दोस्तों फिर एक रस्सी उठा दिए, फिर यहाँ पे तीन दबाई और तीन रस्सी उठाई, फिर तीन दबाई, तीन रस्सी उठाई। इसका सीक्वेंस भी आप अलग भी चेंज कर सकते हैं दोस्तों। जो लहर है वो अलग अलग डिजाइंस में बना सकते हैं, तो वो भी आपके ऊपर है कि आपको डिजाइंस में और भी बनानी है। जैसे ये लहर आपको इधर जा रही है तो इसको इधर भी कर सकते हैं, इसे मोड़ सकते हैं लहरों को। तो वैसे मैंने बताया कि इसमें फूल भी बना सकते हैं लहर के साथ साथ, तो वो भी बताया दोस्तों। तो वो सभी आप देख सकते हैं किस प्रकार से मैंने बनाए हैं। तो ये सभी आपके ऊपर है कि आपको कौन सी लहर अच्छी लग रही है, फूलों के साथ साथ लहर बनाना है या पूरी चारपाई में आपको लहर बनाना है या फिर पूरी चारपाई में फूल बनाने हैं, तो वो सभी आप देख सकते हैं दोस्तों। तो इस प्रकार से आपको कई डिजाइंस देखने को मिलेगी। तो यहाँ से फिर आगे आप इसी प्रकार से आप तीन दबाते तीन उठाते रहिए, इसमें कोई भी आपको इंटरफेयर नहीं करना है। और यहाँ पे भी आपको तीन दबा देना है, तीन रस्सी उठा देना है, फिर यहाँ पे तीन दबाकर आपको तीन रस्सी उठा देना है, फिर तीन दबाई, तीन रस्सी उठा दिए और लास्ट में ये तीन दबाकर आपको एक रस्सी उठा देने दोस्तों। तो ये हमारे सीक्वेंस में चलेगा। देखो यहाँ पे थोड़ा पीछे रह रहे हैं, तो फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ कि आटा कैसे लगाया जाता है। एक बार ये ले लीजिए इसको और एक बार और लेना, दो बार आपको लेना है। तो ये चीज़ का ध्यान रखेंगे। और आप हमारे चैनल पे जाएंगे तो डोको से मुड्डी बनाना है वो देख सकते हैं, या फिर खटिया कैसे बनाई जाती है दोस्तों वो देख सकते हैं। आपको खटिया के बारे में मैंने पर्टिकुलर्स बताया है। सबसे आसान है वो चौकड़ी खाट है, फिर पाँच कड़िया की है, छः कड़िया की है, फिर आपको आठ कड़िया की, नौ कड़िया की, बारह की, इस प्रकार से आपको पाँच छः प्रकार की खाट मिलेंगी। उसी प्रकार से दोस्तों आपको छोटी मुड्डी मिलेगी, फिर बड़ी मुड्डी मिलेगी, जो कुर्सी टाइप में मुड्डी होती है वो मिलेगी। इस प्रकार से वो सभी मुड्डियाँ आपको मिल जाएंगी। तो ये सभी आप देख सकते हैं। वो आपके ऊपर है कि किस प्रकार से आपको विजिट करना है, तो उसमें कौन सी आपको बनाना है, तो वो सभी आप देख सकते हैं दोस्तों। आपको छोटी मुड्डी, बड़ी मुड्डी आपको बनाने को मिल जाएगा, तो वो सभी आप देखना पड़ेगा दोस्तों किस प्रकार से आपको मुड्डी बनाए, उसके पर्टिकुलर्स मैंने मुड्डी के बारे में वीडियो बनाए हैं, तो वो सभी आप देख सकते हैं। खटिया के बारे में बताया है तो वो भी आप देख सकते हैं। तो इन सभी के बारे में आपको सीक्वेंस वाइज देखना होगा दोस्तों। जब भी आप वीडियो देखें अंत तक देखें दोस्तों, सबसे पहली बात तो यह है। और उसके बाद में सभी पार्ट देखें आपको, part one two three four five six seven eight तक जो भी हैं, तो आप समझ पाएंगे दोस्तों। क्योंकि हमारे बहुत से व्यूवर्स एंड सब्सक्राइबर हैं, उनके कमेंट आते हैं कि हमें पूरी चारपाई नहीं। और मैं आपको दोस्तों बता देता हूँ कि जब भी मैं चारपाई बनाता हूँ हमेशा पूरी ही बनाता हूँ दोस्तों। तो ये बात आप विशेषकर आपको ध्यान रखनी है। आपको सिर्फ सभी पार्ट आपको देखने होंगे, ये बात विशेषकर आपको ध्यान देना होगा। यदि अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद में दोस्तों बेल का बटन दबाना नहीं भूलें, क्योंकि बेल के बटन दबाने से ही आपके पास नोटिफिकेशन हो जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा कि आज आज ये वीडियो आई है, ये पार्ट 2 है या पार्ट 3 है, तो आपको वो आसानी रहेगा दोस्तों। इसलिए मैं आपको बताता रहता हूँ कि बेल का बटन दबाना ज़रूर रखें याद, तो उससे आपको आसानी रहेगी दोस्तों, और कहीं भी आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये सभी आप देख सकते हैं हमारे चैनल पे। और भी आपको मैं बता देता हूँ, भैंस की जो छिक्की होती है, मोहरी होती है, वो आप देख सकते हैं। गोपन कैसे बनाई जाती है वो देख सकते हैं। छोटा पिड्डा होता है वो देख सकते हैं। खटिया देख सकते हैं, या और भी आप देखेंगे तो बोतल में चारपाई भी देख सकते हैं दोस्तों, वो भी मैंने बताया है बोतल में चारपाई कैसे बनाती हैं। और ये कला है और कला हमेशा दोस्तों दिखाई जाती है, मैं आपको बता देता हूँ। और कला देखिए, आप भी थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो आप बना पाएंगे दोस्तों, सिर्फ आपको मेहनत की ज़रूरत है। या फिर वीडियो के नीचे लाइन में आपको एड्रेस मिल जाएगा, वहाँ से आप बनवा भी सकते हैं दोस्तों। ये सभी आपकी इच्छा है कि मेहनत करना है तो आप मेहनत कीजिए, बना भी सकते हैं। थोड़ी सी आपको एक्स्ट्रा मेहनत करनी होगी, या आपको शौकीन है तो आप बनवा के ले भी सकते हैं दोस्तों। तो इस प्रकार से आपको डिजाइंस की चाहिए या नाम की चाहिए, या फिर आप हाथी, घोड़ा, मोर, ऊंट, तोता ये सभी बनवाना है, या और भी डिजाइंस आपको नक्शा बनवाना है तो वो भी बनवा सकते हैं दोस्तों। इसके लिए आपको कॉन्टैक्ट नंबर भी दे रखे हैं मैंने वीडियो के नीचे अंडरलाइन में, तो वहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और एड्रेस भी है दोस्तों, दोनों चीज़ आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। देखो इस प्रकार से ये सीक्वेंस हमारा है, ये चेंज होता हुआ नज़र आ रहा है, आपको डिजाइंस बीच में बनती हुई नज़र आ रही है दोस्तों।
तो इस प्रकार से आपको ये बीच में डिजाइंस बनाना है आपको। तो यही चीज़ का आपको विशेषकर ध्यान रखना है। इस प्रकार से आपको स्क्रॉल भी करना है और ये अलग डिजाइंस बन जाएगी हमारी। वैसे मैं आज आपको अलग डिजाइन ही बना कर दिखा रहा हूँ, दूसरी नई डिजाइंस है वो ही बना कर दिखा रहा हूँ दोस्तों। तो ये चीज़ का भी आपको विशेषकर ध्यान देना पड़ेगा। तो ये सभी आपके ऊपर है कि आपको किस डिजाइन से बनाना है वो आप बना सकते हैं। यहाँ पे सेंटर में आप पांच रस्सी उठा दीजिए। अब यहाँ पे तीन दबाकर एक रस्सी उठाना है, फिर आपको इधर ये पांच रस्सी उठा देना दोस्तों। और फिर ये तीन बचती हैं तो तीन रस्सी उठा दीजिए, ये तीन रस्सी हम उठा देते हैं। तो ये सभी आप देख सकते हैं। और भी आप देखेंगे, मैं आपको बता देता हूँ, गिलिचा देख सकते हैं, हिंडी देख सकते हैं, डोरमैट देख सकते हैं। और ये माई भी दोस्तों मैंने तीन चार प्रकार से गुथनी बताई है, तो वो भी आप देखने को मिल जाए दोस्तों। तो इस प्रकार से आप बहुत सी डिजाइन सीख सकते हैं। खटिया के अलावा भी और भी बहुत सी डिजाइंस हैं, तो वो भी आप देख लीजिए। देखो इस प्रकार से सीक्वेंस हमारा ये चेंज हो जाएगा, आपको अलग डिजाइंस बनती हुई नजर आएगी दोस्तों। तो ये चीज़ का आपको विशेषकर ध्यान रखेंगे, कौन से आपको डिजाइंस है वो आपको ध्यान रखना पड़ेगा दोस्तों, तभी आप डिजाइंस बना पाएंगे। ये तीन तीन आप उठाते रहिए, बाकी साइडों में हम देखेंगे तो आप तीन तीन का सीक्वेंस हमारा चलेगा। आप पांच दबाकर तीन उठा दीजिए और फिर ये सेंटर वाली रस्सी हमारी ये हम दबा देंगे एक। फिर यहाँ पे पांच दबाकर आपको एक रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे तीन दबाकर आपको एक रस्सी है उठा लेनी, दो रस्सी सॉरी ये उठा लेनी। तो इस प्रकार से ये डिजाइंस नाम भी आप देख सकते हैं, मोबाइल नंबर भी देख सकते हैं, हाथी घोड़ा मोर ऊँट तोता भी देख सकते हैं, खटिया भी देख सकते हैं। और ये डिजाइंस में आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि नई नई डिजाइंस हमारे चैनल पे आपको देखने को मिलेंगी और पुराने डिजाइंस भी आपको देखने को मिलेगी दोस्तों। उसमें मैं ऑर्डर पे ही बनाता हूँ, तो आप भी वीडियोस देखिए, बहुत सी वीडियोज़ हैं आपको, तो उसमें बहुत सी आपको डिजाइंस मिल जाएंगे। जब भी मैं चारपाई कोई भी बनाऊँ उसमें नई डिजाइन ज़्यादातर आपके लिए लेकर हाजिर होता हूँ, और वो भी आप सीख लीजिए, थोड़ा सा मेहनत कीजिए। देखो अलग से, या फिर इसको बंद कर देंगे आप तो अलग डिजाइंस बन जाएगी। तो ये सभी आप अलग अलग डिजाइंस बना सकते हैं। अब आगे डिजाइंस कैसे बनेगी वो दोस्तों मैं आपको पार्ट टू में बताऊंगा। तो आशा करता हूं कि दोस्तों ये मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने दोस्तों को कमेंट करके भी आप बता सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मैं आपके लिए नई वीडियो लेकर हाजिर हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।